देखिए एरर की बात की गई थी कि भाई हम कोई चीज़ नापने में गलती करते हैं तो कितनी प्रकार की होती है, सिस्टमेटिक एरर सब बता दिया गया था। अब हम बात करते हैं कि कॉम्बिनेशन ऑफ एरर। अब दो क्वांटिटी हमने, दो या दो से अधिक क्वांटिटी हमने जो है <clears throat> प्लस की या माइनस की या हमने नापी, दो क्वांटिटी नापी तो उनके नापने में गलती हो गई, तो आप प्लस करोगे तो उसमें गलती हो जाएगी, माइनस करोगे उसमें गलती हो जाएगी। तो यानी कि हम दो क्वांटिटी को नापेंगे, मेज़र करेंगे, उसमें जो भी गलती होगी तो बात की बात है, तो हम उसके प्लस या माइनस करने में जो कंबाइंड रिजल्ट आएगा उसमें कितनी गलती होती है, कैसे निकालते हैं, उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। ठीक है, सबसे बात करेंगे कि error in addition and subtraction. पहले हम निकालेंगे एरर इन एडिशन एंड, इसको क्या बोलते हैं, एडिशन के बाद क्या बोलते हैं, हाँ इसीलिए हमने पूछा। 90% लोग सब्सट्रैक्शन बोलते हैं, सब्स नहीं होता है, ये एस नहीं होता यहाँ पर, सबट्रैक्शन होता है। ज़्यादातर जैसे बोर्ड को ज़्यादातर लोग रफ करते हैं, बोले बोर्ड रफ करिए, रफ माने तो गंदा करना होता है, रफ करिए होता है सब्ट्रैक्शन। तो एक्चुअली में सब्ट्रैक्शन कुछ होता ही नहीं है। आप कहें ये तो पहली बार सुना हमने। सब्ट्रैक्शन का मतलब होता है दो नंबर का सब्ट्रैक्शन मतलब होता है कि दो नंबर, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव को ऐड कर रहे हैं, ये सब्ट्रैक्शन का मतलब होता है और कोई मतलब नहीं होता। ठीक है, एक मिनट जरा। तो एक नंबर पॉजिटिव और एक नंबर निगेटिव हम माइनस कर रहे हैं, बस प्लस कर रहे हैं, कोई मतलब सब्ट्रैक्शन अलग चीज़ नहीं होती है, वो एडिशन का ही एक पार्ट है। तो देखिए हम दो क्वांटिटी लेते हैं, हमने मान लिया, सपोज करिए कि ए और बी दो क्वांटिटी हैं, हमने मान लिया कि let A and B are two quantities, two quantities, उन्हें मेजर किया गया है। अब मेजर करते वक्त आपने उसमें गलती की भी होगी, तो हमने मान लिया and delta A and delta B, delta and delta B are errors in measurement, errors in measurement. इसको जब आपने मेजर किया है ना तो उसमें आपने गलती की है। कितनी गलती, गलती कैसे की हमने बता, बता दिया कि गलती कैसे आप निकालेंगे। गलती आपकी होगी डेल्टा एंड डेल्टा बी, तो मेजर्ड वैल्यू कितनी होगी? अगर मैं हम आपसे कहें कि सम ऑफ क्वांटिटीज वैसे क्या है, क्वांटिटीज, सम ऑफ क्वांटिटीज, तो एक्चुअली एक मिनट भाई, जब समझाया जाए कर पहले सुना करिए, ठीक है, या तो आपको आता हो चीज़ पहले से, हाँ क्या करना है। सम ऑफ क्वांटिटी क्या है, ए प्लस बी, ये, ये है मेन सम है। अगर आपसे कहें कि सम विद एरर की हम बात करें, sum of quantities with error, sum with errors, Errors. तो यानी कि z plus minus delta z, क्योंकि एरर प्लस भी हो सकती है और माइनस भी हो सकती है। तो इसका मतलब इसको क्या लिखेंगे, a plus minus delta A और plus B plus minus delta B, यही तो होगा। तो यानी कि अगर इसको हम देखें तो आएगा ए प्लस बी एक ब्रैकेट में कर दो और प्लस माइनस ये delta A plus delta B कर दो, ये टोटल एरर होगी जाकर के, टोटल एरर पॉजिटिव या टोटल एरर नेगेटिव। ठीक है, ये क्या लिखा हुआ है, <clears throat> तो ये तो पहले आप यहाँ तक पहुँचिए कि कैसे इसको लिखा जाता है। वो तो सिंपल सी बात है, अगर दो क्वांटिटी है तो मेजर ही की गई होंगी। ठीक है, उनके लिखो आर मेजर लिख दो, two quantities which are measured, या अरे ठीक है क्वांटिटी ठीक है, क्या करोगे मेजर्ड लिख करके। <clears throat> अब जरा देखिए ध्यान से, <clears throat> अब अगर ध्यान से देखें तो ये जेड लिखा हुआ है, तो यानी कि इसको लिख सकते हैं Z plus minus delta Z is equal to Z plus minus delta A plus delta B. तो यानी कि जेड जेड तो कैंसिल हो जाएगा, तो plus minus delta Z is equal to plus minus delta A plus minus delta B. तो अगर आपसे कहा जाए <clears throat> कि मैक्सिमम एरर कितनी है, क्योंकि हम एरर तो मैक्सिमम की बात करेंगे ना, maximum possible error, maximum possible error, possible error तो डेल्टा जेड होगी, यानी कि delta A plus delta B, दोनों क्या कर देंगे, उठा के हम प्लस कर देंगे, तो ये मैक्सिमम पॉसिबल एरर है। मैंने प्लस वन नहीं लिखा, टोटल एरर अगर निकाली हो <clears throat> दोनों एरर को हम <clears throat> plus करेंगे। समझ में आई बात। अब मान लिया हम सब्ट्रैक्शन की बात करें तो एडिशन हमने कर दिया। नाउ अगर दो क्वांटिटी को हम सब्ट्रैक्ट करना चाहते हैं तो क्या करेंगे आप सब्ट्रैक्ट में, <clears throat> तो हमने कहा कि z, अब यहाँ पर जो एरर लिखी जाएगी वो प्लस माइनस से लिखी जाएगी, प्लस माइनस डेल्टा z। तो पहली क्वांटिटी क्या थी, ए आपने मेजर किया था, लेकिन मेजरमेंट एक्चुअली क्या हुआ था, A plus minus delta A हुआ था। दूसरी क्वांटिटी क्या हुई थी, B plus minus delta B होगी, और दोनों को हमको क्या कर देना है, माइनस कर देना है। तो यानी कि z plus minus delta z is equal to, इसको जब खोलेंगे तो आएगा a plus minus delta A minus B, ये माइनस अंदर जाएगा तभी तो प्लस माइनस ही होगा, यहाँ पर एक प्लस ए माइनस, तो इसको तो प्लस माइनस ही लिख सकते हैं डेल्टा बी।
Z plus minus delta Z is equal to, इसमें ए माइनस बी एक ब्रैकेट में कर दें <clears throat> तो plus minus delta A plus minus, ये क्या लिखा है, ये जेड ही तो लिखा हुआ है, तो यानी कि यहाँ पर जेड, एक्चुअली यहाँ पर आपने जो दो क्वांटिटी थी उसको जेड आपने क्या माना है, और ये विद लिमिट, अगर ये लिखेंगे with error limit, with error, error limit, हमने ये वैल्यू रख दी उठा करके, तो ये आए, आएगा z plus minus delta z is equal to, ये क्या आएगा z plus minus delta A plus minus delta B, z z cancel हो जाएगा, तो plus minus delta z is equal to plus minus delta A plus minus, तो देखो सम और डिफरेंस में सेम चीज़ आ रही है। तो अगर मैक्सिमम पॉसिबल एरर आपको निकालनी हो, maximum possible error, possible error, तो क्या आएगा delta Z is equal to delta A plus delta B, ये मैक्सिमम एरर हो गई जाकर के, ठीक है, यानी कि निगेटिव एरर को भी हमने गलती ही मानी, उसको प्लस ही किया, ठीक है। पहुंचिए यहाँ। अब बात करते हैं Errors in multiplication, कि मल्टीप्लिकेशन के दौरान आप जो है एरर कैसे करते हैं, कैसे एरर होती है, कैसे मेजर की जाती है। तो सिंपल सी बात है, दो क्वांटिटीज हम लेके चलेंगे। तो हमने मान लिया कि let X and Y be two, two measured quantity, और ए बी लिखने में, कैपिटल ए बी लिखने में बहुत जगह घेर रहा था, two measured quantity, two measured quantity, यही आप डिवाइड में लिखेंगे क्वांटिटीज हैं, and delta X and delta Y be the errors. अब वो एरर प्लस भी हो सकती है और माइनस भी हो सकती है। तो देखिए एक्चुअली मल्टीप्लिकेशन आप क्या करोगे, एक्स इंटू वाई, ये मल्टीप्लाई होना चाहिए, ये है एक्चुअली में। तो अगर हम लिखेंगे multiplication with error, with error लिखें हम कि मल्टीप्लाई कैसे होगा, तो हम z को मल्टीप्लाई किससे करेंगे, डेल्टा z से मल्टीप्लाई करेंगे, यही होगा ना। एक मिनट, ये क्या कर रहे हो, ये क्या कर रहे हो, एरर तो प्लस होती है ना, एरर का मल्टीप्लाई थोड़ी होता है। तो z की वैल्यू क्या आई है, z की वैल्यू z आएगी या प्लस माइनस डेल्टा z आएगी। यहाँ क्या होगा, x क्या हो जाएगा, x प्लस माइनस, भाई x को मेजर करोगे तो x के मेजरमेंट में जो गलती होगी तो x की वैल्यू आपको मिलेगी क्या, या तो x की वैल्यू मिलेगी या तो x की ये वैल्यू मिलेगी। नहीं समझे, मतलब x की वैल्यू यहाँ मेजर होनी चाहिए, है ना। या तो आप इतनी मेजर कर रहे हैं या तो आप इधर ज़्यादा मेजर कर रहे हैं, तो कुल एक्चुअली कितना गलती हुई है आपने, दोनों को प्लस करोगे ना दोनों में, तो ये
सर वहाँ पे डेल्टा एक्स की एक्स बार।
नहीं, बार कहाँ से यहाँ वर्ड आ रही है क्या, कई बार कैसे निकाल आता है, एवरेज निकाल आता है, एवरेज निकाल रहे हो आप, एक ही वैल्यू का एवरेज निकालोगे।
और इंटू वाई की होगी y plus minus delta y. और ये जो आपकी एरर हो रही है ना, ये बहुत स्मॉल एरर होती है भाई। लीस्ट काउंट जैसे किसी वर्नियर कैलिपर्स का 0.1 है तो आपने 0.1 की गलती की है। खोलिए इसको जरा, z plus minus delta z is equal to, इसको खोलेंगे तो x का मल्टीप्लाई y से करेंगे तो एक्स वाई आएगा, plus minus x delta y plus minus y delta x plus minus delta x into delta y. Actually plus से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस माइनस आएगा, माइनस से करोगे तो माइनस प्लस आएगा, तो आना तो प्लस माइनस ही है ना। अब जरा देखिए ध्यान से, delta x and delta y are very small quantities. जब दो स्मॉल क्वांटिटीज का मल्टीप्लाई किया गया तो और स्मॉल क्वांटिटी हो जाएंगी, तो आप लिखेंगे as delta x and delta y are very small quantities, very small quantities, so neglecting, बहुत छोटी वैल्यू को नेग्लेक्ट कर दिया जाता है। किसको करेंगे neglecting? Delta x into delta y को नेग्लेक्ट कर देते हैं। भाई जनरली कहा जाता है कि रहीमन देख बड़े को लघु न दीजिए डारी, और जहां काम आवे सुई काह करे तलवार। सुना है आपने? मतलब बड़े बड़े लोगों के बीच में रह करके छोटे लोगों को नेग्लेक्ट मत करिए, क्योंकि जहाँ सुई काम आती वहाँ तलवार काम नहीं आती। ये, ये ऐसे कहा जाता है, क्योंकि फिजिक्स कहती है घुसो अपना काम करो, जहाँ बहुत छोटे हो हटाओ उनको। फिजिक्स हटा देती है, हटा दिया आपने उठा करके। अब देखिए, सो ये क्या बनेगा आपका, z plus minus delta z is equal to, ये क्या लिखा है, ये z लिखा है ना, यानी ये z लिखा हुआ है, और तो plus minus x delta y और plus minus y delta x, क्योंकि आपने delta x into delta y को नेग्लेक्ट कर दिया है। ये z और z हट गया तो आ गया plus minus delta z is equal to plus minus x delta y plus minus y delta z, delta x. यहां तक पहुंचिए जरा। अब कैलकुलेशन में एक दिक्कत हो रही है, x के साथ घुसा हुआ है डेल्टा y, यानी मेजर x की वैल्यू और गलती y की कहां से मल्टीप्लाई कर दें। तो हम क्या करेंगे यहां पर, dividing both side by z, dividing by z, z बोले तो एक्स वाई, तो we get, तो आएगा plus minus delta z upon z is equal to, इसको जब एक्स वाई से डिवाइड करोगे तो यहाँ वाई बचेगा नीचे और यहाँ पर एक्स बचेगा नीचे, तो ये क्या आएगा, plus minus delta x upon x plus minus delta y upon y. यहाँ पर मैक्सिमम जो लिमिट निकलेगी वो फ्रैक्शनल एरर निकलेगी।
तो फ्रैक्शन आएगा ना। क्यों निकाला? आप कहेंगे काहे निकाले, हम यही से काम चला ले, मजबूरी है ना। एक्स के साथ डेल्टा वाई आ गया, दिक्कत कर रहा था, तो आप लिखेंगे maximum fractional error, maximum fractional error, fractional error. इसका दूसरा नाम क्या है?
परसेंटेज रेशियो एरर
फ्रैक्शनल एरर को दूसरा क्या कहते हैं?
Relative
रिलेटिव एरर, फ्रैक्शनल एरर या रिलेटिव एरर, रिलेटिव एरर। तो क्या करेंगे, ये माइनस साइन हट जाएगा, तो आएगा delta x upon x plus delta y upon y. तो जब आप निकालोगे परसेंटेज एरर तो आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या आएगा, delta z upon z into hundred is equal to delta x upon x into hundred plus delta y upon y into hundred. इस प्रकार से आप परसेंटेज एरर निकाल सकते हो। परसेंटेज एरर निकालने का हमने कारण बताया था कि क्यों निकालते हैं, ठीक, नोट करें। लैंग्वेज डिवीजन वाले में वही रखेंगे। हमने क्या मान लिया कि एक्स और वाई दो क्वांटिटीज हैं और इनको मेजर करने में डेल्टा एक्स और डेल्टा वाई इनकी Errors हैं, ठीक है, मान लिया हमने, कोई दिक्कत? तो हमने इनका डिवीजन क्या माना, z is equal to x upon y. अब division with error, with error तो क्या हुआ, z आप नाप रहे थे, गलती कर दी आपने, तो z की वैल्यू क्या आ गई, या तो, या तो इतनी वैल्यू बढ़ गई डेल्टा z, या तो इतनी वैल्यू घट गई। यहाँ क्या हो गया, x आएगा x plus minus delta x upon y plus minus, अब इसको डिवाइड करने में तो नानी याद आ जाएगी, इसको डिवाइड तो कर नहीं सकते हम, तो करेंगे क्या, देखिए ध्यान से, इसका तरीका जरा, इसका एक्सपेंशन का एक तरीका होता है, अभी हम बता रहे हैं। ये क्या आएगा, z plus minus delta z, उधर जगह काफ़ी खाली पड़ी थी, हम यहाँ शुरू कर दें। देखो इसको x plus minus delta x लिखा रहने दो और इस y को ऊपर शिफ्ट कर दो, y plus minus delta y क्या हो जाएगा, ये माइनस वन।
power minus
क्या इसका मल्टीप्लाई हो सकता है?
हो सकता है अब
मतलब पावर माइनस होगा तभी मल्टीप्लाई हो जाएगा, नहीं हो सकता भाई साहब। तो पावर जब माइनस वन होती है तो एक एक्सपेंशन आता है one plus x to power n, यह है बाइनोमियल थ्योरम, ये आपको आगे पढ़ाई जाएगी, मैथमेटिक्स में पढ़ेंगे आप। इसमें अगर एन कोई भी इंडेक्स है, निगेटिव कुछ भी हो सकता है, तो इसको एक स्टेप में इसका एक्सपेंशन क्या होता है, वन प्लस एन एक्स, एक स्टेप, और प्लस वन आगे भी होगा, आगे फिलहाल हम बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, एक स्टेप खोल सकते हैं, लेकिन शर्त उसके साथ लगी हुई है, यहाँ वन होना चाहिए और ये जो नंबर है ना वो वन से छोटा होना चाहिए।
तो इसका मतलब यहाँ वन लाने के लिए या तो मैं यहाँ से y कॉमन ले लूँ और या तो डेल्टा y कॉमन ले लूँ, ठीक है। तो क्या कॉमन लेंगे उसके लिए बुक में देख लें, ऐसे जो कॉमन है वो कॉमन ले लें। सुनिए ध्यान से, अगर आप डेल्टा y कॉमन लेते हो तो इसके पास तो y है नहीं, तो इसमें डिवाइड में आ जाएगा, और डेल्टा y बहुत छोटी वैल्यू है, उसको जब y से डिवाइड करोगे तो ओवरऑल वैल्यू वन से बड़ी हो जाएगी, छोटी हो जाएगी।
वन से बड़ी हो जाएगी।
अच्छा, मतलब डेल्टा y बहुत छोटी वैल्यू है और उसको बड़ी वैल्यू से डिवाइड कर रहे हो तो वैल्यू वन से बड़ी हो जाएगी, यानी कि आप यहाँ कॉमन क्या लेंगे, और आपको ये वैल्यू वन से छोटी ही चाहिए, ये वैल्यू वन से छोटी चाहिए, तो हम यहाँ से y कॉमन लिए ले रहे हैं और यहाँ से x कॉमन लिए ले रहे हैं, यहाँ से x कॉमन ले लिया तो ये आप चाहिएगा one plus minus delta x upon x.
नहीं छोटी हो जाएगी।
अब आप कहें यहाँ से कॉमन क्यों ले रहे हो भाई, ये तो ऑलरेडी हम जानबूझ के कॉमन ले रहे हैं, जानबूझ के कॉमन ले रहे हैं, और यहाँ से y कॉमन लेंगे तो y जब बाहर निकलेगा तो इस पर पावर चढ़ जाएगी, तो यहाँ क्या बचेगा one plus minus delta y upon y. इसको बाइनोमियल थ्योरम से एक स्टेप खोलेंगे। देखो ये जो y इनवर्स है ये अपान में आ जाएगा, यहाँ x अपान y, यहाँ क्या बचेगा one plus minus delta x upon x. यहाँ देखिए इसको खोलोगे तो वन प्लस एन एक्स होगा, एन यहाँ पर क्या है माइनस वन, तो जब इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये प्लस माइनस बना रहेगा, यानी इसको क्या ले सकते हैं one plus minus delta y upon delta y. समझ में आई बात नहीं आई? पहुंचिए यहाँ तक। इसमें एक दिमाग लगा सकते हैं कि साहब आपने एन से मल्टीप्लाई किया है तो प्लस अगर है तो माइनस हो जाएगा, तो आप बहुत ज़्यादा हो इसको माइनस प्लस लिख दो, कोई दिक्कत है वही चीज़, लेकिन अब लगेगा ना कि जब प्लस से मल्टी, जब ये, ये एन यहाँ मल्टीप्लाई में आएगा तो साइन चेंज हो जाएगा, तो चेंज हो गया क्या दिक्कत, बात वही हम कह रहे हैं। अब जरा इसको ब्रैकेट को खोलते हैं तो आएगा z plus minus delta z is equal to, इधर देखिए जरा x अपान वाई बाहर लिखा रहेगा बेचारा। अब देखो वन अंदर गया तो ये आएगा one minus plus delta y upon y plus minus delta x upon x plus minus, ये तो यही रहेगा delta x into delta y upon x y. अब ये बहुत छोटी वैल्यू है आपकी डेल्टा एक्स डेल्टा वाई, तो आप लिखेंगे neglecting delta x into delta y. अब देखो एक तो खुद में बहुत छोटी वैल्यू है और उसको एक बड़ी सी वैल्यू से डिवाइड किया गया था और छोटी हो गई। भाई अगर डेल्टा मान लिया डेल्टा एक्स पॉइंट वन है, डेल्टा वाई पॉइंट वन है, तो point one into point one point zero one और छोटी वैल्यू हो गई। अब देखो सो यहाँ क्या हो जाएगा z plus minus delta z is equal to x upon, हाँ लिख दो z, तो ये आएगा one minus plus delta y upon y और plus minus delta x upon x. अब प्रॉब्लम यहाँ पर ये z की आ रही है, आ रही है, तो हम क्या करेंगे dividing by z, dividing by Z, Z divide कर दो तो आएगा जेड, ये तो वन हो जाएगा, one plus minus delta Z upon Z is equal to, ये हट जाएगा तो आएगा one minus plus delta Y upon Y plus minus delta X upon X, ये वन वन कट गया तो क्या आया plus minus delta Z upon Z is equal to minus plus delta Y upon Y plus minus delta X upon X. अब हम निकालेंगे क्या, मैक्सिमम, मैक्सिमम फ्रैक्शनल एरर या मैक्सिमम रिलेटिव एरर। तो मैक्सिमम केवल मैक्सिमम एरर भी कर सकते हो, ऐसा कोई नहीं है, लेकिन चूंकि रिलेटिव एरर है इसलिए maximum relative error, relative error. तो, तो क्या आएगा delta Z upon Z is equal to delta X upon X plus delta Y upon Y. और जब परसेंटेज एरर निकालोगे तो क्या करोगे, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो मल्टीप्लाई कर दिया हमने, ठीक है। तो इसे आप नोट करिए। देखिए न्यूमेरिकल लगाने के लिए किस प्रकार से क्वेश्चन लगाएंगे। नियम ये है कि जो अभी हम z बता x इंटू वाई बता रहे थे ना, नियम ये है पहले इसमें लॉग लीजिए, फिर इसको डिफ्रेंशिएट करिए, डिफ्रेंशिएट करने से डेल्टा x निकलेगा। अब हमको डिफ्रेंशिएशन आता नहीं अभी, ठीक है, फिजिक्स से उससे कोई मतलब नहीं है। फिजिक्स कहती है मैथमेटिकल फिजिक्स सबसे पहले आपने दे रखी है, तो पहले टीचर हफ्ते भर मैथ पढ़ावे, तो हम मैथमेटिक रूल यहाँ नहीं लगा रहे हैं, ठीक है, समझने की कोशिश करो। अगर कोई, दो तरीके से मैं बता रहा हूँ, अगर कोई ऐसी क्वांटिटी है, माने x into y upon z आपने मेजर किया, ऐसा कोई क्वांटिटी है, और x की पावर a है, y की पावर b है और z की पावर c है, और आपको यहाँ पर एरर निकालनी है, ठीक है, यानी आपने कोई क्वांटिटी x मेजर की होगी, x मेजर करने में गलती डेल्टा x रही होगी, एरर निकालना आपको आती है, x को मेजरमेंट करने में कितनी गलती की निकालना आता है, y को मेजरमेंट करने में आपने जो गलती की मालूम है, z को मेजरमेंट करने में जो गलती की वो आपको मालूम है, ये न्यूमेरिकल में आपको मालूम होगा पहले से, ठीक है। और आपने ये रिलेशन रखा है, तो सिंपल सी बात है, जब गलती आप कर रहे हो और गलती यहाँ रखोगे तो कट जाएगा ना, मतलब गलती उतनी टाइम्स हो जाएगी, तो z की में भी गलती आएगी। तो पहले हम निकालते हैं यहाँ पर फ्रैक्शनल एरर। क्या निकालते हैं? फ्रैक्शनल एरर। तरीका क्या होता है पहले हम बताते हैं, फिर क्यों ऐसा लगाते हैं। वैसे तो नियम यह है, इसका लॉग लीजिए, लॉग लेके डिफ्रेंशिएट करिए, जो कि हमें डिफ्रेंशिएशन आता नहीं। देखो x की पावर क्या करते हैं हम, देखिए यहाँ लिखते हैं डेल्टा जेड अपान जेड, यहाँ देखिए x की पावर क्या है, ए पहले लिख देते हैं और यहाँ लिखते हैं delta x upon x plus y की पावर क्या है, बी पहले लिख देते हैं और यहाँ लिखें delta y upon y, z की पावर क्या है, एक्चुअली में ये है x power a y power b z power minus c, तो माइनस सी पहले करते हैं और डेल्टा जेड अपान जेड, समझ में बात। लेकिन आप यहाँ पहले से लिखते हैं कि maximum fractional error, fractional error को क्या लिखते हैं, रिलेटिव एरर भी लिखते हैं। तो यहाँ पर साइन क्या लग जाएगा, प्लस, निकल आई वैल्यू। और जब निकालेंगे परसेंटेज एरर तो आएगा delta z upon z into hundred is equal to A into delta, ये न्यूमेरिकल लगाने के तरीका हम बता रहे हैं, hundred plus B into delta y upon y into hundred plus C into delta z upon z into hundred, ठीक है। अब आप कहेंगे भाई ये ए से मल्टीप्लाई क्यों किया, तो हमने कहा ये तो लॉग लेके वो मेथड होता है, मेथड हमको नहीं मालूम, फिर भी ए इंटू क्यों किया? अरे भाई हम डायरेक्ट करें, याद कर लो, हम कहा याद कर लें, बताओ। सुनिए ध्यान से, एक्स पावर ए का मतलब क्या होता है, x into x into x, a बार आप लिख रहे हो, सॉरी हाँ ए बार लिख रहे हो ना, तो फिजिक्स की भाषा हम समझ सकते हैं कि गलती कितनी बार कर रहे हो, ए ही बार कर रहे हो। तो हमने कहा भाई एक, एक बार में कितनी गलती की है, डेल्टा एक्स वन एक्स और ए बार में इंटू ए, इसीलिए हमने इसे मल्टीप्लाई कर दिया। अगर हम फिजिक्स की भाषा में सोचें, या जैसे मान लिया नोट नंबर टू, जैसे मैंने कहा z बराबर लिखा है x square y cube upon z to power four लिखा है, ठीक है, या z टू पावर हाफ लिखा है मान लिया, यानी ये लिखा x power two into y to power three into z to power minus half. तो नियम यह है, इसको लॉग लीजिए, इसको कुछ और मान लो पी मान, अच्छा एक मिनट, यहाँ जेड था तो इसको पी मान के चलो, फिर दिक्कत आएगी ना, फिर उधर भी जेड उधर भी जेड तो दिक्कत करेगा, इसको पी मान लो। तो जैसे मान लिया हमने भी इसको पी मान लिया, तो नियम तो यह है, इसको लॉग लीजिए, लॉग लेके डिफ्रेंशिएट करिए, तो लॉग लेने पे टू पहले आ जाता है, आप जानते हैं लॉग का रूल तो मालूम है ना, log x square to power two plus log y cube power y power three plus log इतनी पावर इतना। लेकिन हमने कहा वो तरीका छोड़िए, हम क्या निकालेंगे, maximum fractional error, delta P upon P निकालेंगे। एक्स स्क्वायर का मतलब एक्स को कितनी बार आप मल्टीप्लाई कर रहे हो, दो बार, तो ये मान के चलिए कि दो बार ही गलती कर रहे होगे, तो हमने दो बार गलती ले लिख, लिख ली और डेल्टा एक्स अपान एक्स कर दिया। वाई में तीन बार गलती किया, डेल्टा वाई अपान वाई कर दिया। जेड में हाफ बार गलती किया, तो हम माइनस हाफ लिखेंगे, लेकिन गलती चूंकि माइनस होती है तो प्लस लिख दिया, समझ में बात नहीं आई। और हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या निकल आएगी, परसेंटेज एरर निकल आएगी। तो इस प्रकार से हम एरर प्लस में कैसे निकालते हैं, माइनस में कैसे निकालते हैं, तो प्लस माइनस में तो वैसे निकालते हैं जैसे मेथड था, मल्टीप्लाई डिवाइड में ये रूल लगा करके आप निकालेंगे, ठीक है। ये तरीका है, इस तरीके को नोट कर लीजिए, ये न्यूमेरिकल में बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक।